जग्राओं में बारिश के कारण हर साल कोई ना कोई समस्या खड़ी हो जाती है जग्राओं प्रेस के लोगों ने जग्राओं की धालीवाल क्लोनी के पास दौरा किया वहाँ पर एक सेम जाती है जो की पिछले काफी समय से साफ नहीं हुई है जिस कारण वहां बारिश के दिनों में पानी भर जाता है और उसका पानी ओवरफलो हो जाता है वे कुछ किसानों के खेतों में चला जाता है और कुछ लोगों के घरों में चला जाता है इस मौके पर किसान परमजी सिंग ने बताया कि उन्होंने पिछले साल भी सरकार को लिख कर भेजा था और जगराओं के STM राम सिंग ने एक दिन इस ट्रेन का मौका देखा पर उन्होंने भी अभी तक किसी अधिकारी को नहीं भेजा कि कोई इस नाले की सफाई कर सके और आज प्रेस के लोगों ने भी जब राम सिंग से मिलना चाहा तो उन्होंने फोन पे कहा कि वे आज मीटिंग में हैं वहीं किसानों ने पंजाब सरकार्ड से अपील की है कि इस ड्रेन को जल से जल साफ करवाया जाए जिससे किसानों की फसलों को बचाया चा सके पाणि नूहीं करती सी और शाड़े जमीना दा जेडा नुक्सान सी गा कदे निची हुंदा होन जग्राव शैर दा पाणि साड़ी सेम दे वेच पैन लगया इस दे वेच ए सारा गब गंद सारा कोछे ने वेच्चा सफाई दा कोई खास्त आन नहीं दता जान दा नुक्स बढ़ाण दे लई एस आनु पैपा पाण दी याज भी दिन दे वीचे पॉड बढ़ाणा दे लेंटर दा पॉड बढ़ावे ने उत्तों दी आज पाणि से नंगे ओ थे ना ने नाड़ा बढ़ा आगे च्टा करवा आगे ए मैग में ने पता नी किये ना दुरूनी गव दे लेवन उच्चा जा नीमा होन करके साड़ा पाणी पिछे डाप लगदा साड़े खेता ना बहुत नुकसान देख रहे हो भी ये नुकसान जेडा साड़ा चूना डबगा लगया होया ते साड़ा एस नू रोकन देर सफाई ज़िक रागवे जे साड़ा भी उसे तरह ह पका नाला बना जेडा नुकसान नी होगा और साड़ा पाणी पेंदा हो जूगा अजी प्रशाश्यों पोर्ज और मांग कर दें भी साड़ी एनु खास्ते आंधता जावे नहीं ता सानु कठे होगे मजबूरन तोर जोते खेंगर्च करना पोगा ताह जो सानु मजबूर परशाशन नहीं सुनूगा अजी अगली कारवाई जो साड़ा आसी साड़ा करांगे वह जो मजबूर होगे करांगे